Hello guys, welcome to my channel. आज हम बेबी का सूट की stitching करेंगे। कल मैंने इसकी कटिंग परसों की थी, सॉरी कल मैंने वीडियो अपलोड कर नहीं पाई, टाइम नहीं लगा। तो ये सबसे पहले नेक लगाना है। मैंने साढ़े पाँच इंच का गैप दे लिया है वेस्ट कपड़े के ऊपर और इसके ऊपर ना नेक के ऊपर ऊपर एक रफ सिलाई लगा देंगे बड़े बखिए के साथ इसके नेक के सेंटर में बुकरम के, ताकि ये कपड़े के ऊपर फिक्स हो जाए। अब आधा आधा इंच कपड़ा छोड़कर ना साइड से कट कर देना है। अगर कम हो तो भी चलेगा, कोई बात नहीं। बस ऊपर को हल्का सा फोल्ड करना होता है। ये देखें बुकरम के ऊपर ऊपर इसको फोल्ड कर देंगे और धागा कट कर लिया है। अब हमने नेक को फोल्ड करना है और सेंटर में एक कट लगा देना है। ये देखें तो इसको हमने फोल्ड कर लेना है अच्छे से, तो और सेंटर में चौक के साथ मार्क कर लेना है, डॉट डॉट का निशान लगा लेना है और बाद में सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो अब इसको हम फ्रंट के ऊपर लगाएंगे, फ्रंट के पल्ले के ऊपर। सूट का ये फ्रंट का पल्ला है, इसके ऊपर अटैच करेंगे। तो ये rayon का febric है, बहुत ही सॉफ्ट का febric था ये। तो हमेशा आकर वो ना लेडीज़ बोलती रहती है बहुत महंगा है, बहुत महंगा है कपड़ा। <laughs> तो सेंटर में एक लाइन लगा दी है बड़े बखिए के साथ। अब हमने ना बुकरम के बिल्कुल किनारे किनारे के ऊपर सिलाई लगानी है और वो छोटा बखिया करना है, ज़्यादा भी छोटा नहीं, ठीक ठाक बखिया है। तो बुकरम के किनारे के ऊपर सिलाई लगा दी है मैंने। अब मैं साथ साथ ही ना बैक साइड के नेक के ऊपर रेप पट्टी लगा दूंगी, वो मैंने कट करके रखी थी पहले ही। पंखे की वजह से बहुत कपड़े उड़ते हैं, इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि पहले ही कट करके रख लूँ। जब फ़ैन बंद होता है ना तभी कट कर लेती हूँ। ये वेस्ट कपड़ा भी कट कर लिया था नेक के लिए और ये रेप पट्टी भी मैंने कट करके रख ली थी। अब नेक के सेंटर में ना जो कपड़ा है फालतू वो वाला कट कर देंगे सिलाई के पास पास से। ध्यान रहे कि सिलाई के ऊपर ना कटने पाए, बस पास पास से हमने कपड़े को कट कर दिया है। अब नेक को ना उल्टी साइड पर फोल्ड कर देंगे, टर्न कर देंगे। ये देखें तो इस तरह से हमारा नेक रेडी हो जाता है फ्रंट का। तो एक सिलाई ऊपर लगा दी है मैंने इसको पीछे को मोड़कर। आप चाहें तो प्रेस भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने सिलाई ही लगाई है। और रेप पट्टी को आधा अंदर को आधा बाहर को फोल्ड करके एक रफ सिलाई लगा देनी है। अभी एक और सिलाई लगेगी, ये फिर फिक्स होगा ये वाला नेक। वो सिलाई हम तीरा जोड़ने के बाद में लगाते हैं, फिर हमारा नेक फिक्स हो जाएगा बैक साइड का भी। और इसके ऊपर दोनों साइड पर बुकरम, इसके ऊपर ना तरपाई होगी, फ्रंट के ऊपर भी बैक साइड के नेक के ऊपर भी। अब तीरा जोड़ना है और ये रेप पट्टी के पीछे रखना है बुकरम वाला नेक और आधा आधा इंच का गैप छोड़ते हुए छोटे बखिए के साथ सिलाई लगा लेनी है। ये देखें, हो सके तो तीरे के ऊपर डबल सिलाई ही कर लें, क्योंकि एक बार ये अगर सिलाई निकल गई ना तो फिर दोबारा लगानी बहुत मुश्किल हो जाती है, क्योंकि इसके ऊपर टिच बटन की पट्टी भी लग जाती है ना, तो टिच बटन लग जाते हैं। तो डबल सिलाई कर लें अगर हो सके तो। ये फिटिंग का जहाँ पर हमने निशान लगाया था कटिंग के समय, वहाँ पर सिलाइयाँ लगा देनी है। तो इनकी फिटिंग है अठतीस, बत्तीस और चौतालीस इंच।
तो हिप के पास से ज़्यादा है, चौतालीस इंच है। और ये सवा दो मीटर कपड़ा था तो लंबा सूट उनको चाहिए था, पैंतालीस इंच लेंथ तो ढाई मीटर चाहिए उसके हिसाब से तो। बाजू तो मैंने आगे की तरफ़ से ही निकालती हूँ, हमेशा थोड़ा सा जोड़ पड़ जाता है, लेकिन नीचे से तो निकल ही नहीं सकती, फिर तो बहुत ज़्यादा लेंथ चाहिए कपड़े की, अगर बाजू हमने नीचे से निकालनी हो तो। हमेशा सूट के जो हमने दो पल्ले कट करती हैं, आगे से ही निकलती है बाजू। तो ये एक साइड की फिटिंग लग गई है, अब दूसरी साइड की भी लगा दूँगी मैं। तो ध्यान के साथ दोनों पल्ले बिल्कुल बराबर रखकर फिटिंग लगाएँ, ये ना हो कि बड़ा छोटा पल्ला हो जाए। अच्छे से सेट करते हुए फिटिंग लगा देनी है और जहाँ जहाँ पर हमने निशान लगाए हैं ना, हिप का, कमर का और बस्ट का, वहाँ पर सिलाई लगाकर एक सिलाई आधा इंच छोड़कर पीछे को मोड़ देती हूँ मैं। दो सिलाइयाँ लगा देती हूँ। कस्टमर की भी डिमांड होती है कि एक और सिलाई लगा कर देना, डबल सिलाई हो फिटिंग की। दूसरी सिलाई तो बहुत जल्दी जल्दी लग जाती है, बस एक सिलाई में थोड़ा टाइम लगता है। ये आर्म होल की गुलाई नापी थी मैंने, साढ़े आठ आई थी। तो अब इसको ना हमने जोड़ लगाना है पहले सबसे। जोड़ नहीं था इसके ऊपर, इसकी गुलाई पूरी ही आ गई थी बाजू की। तो ये साढ़े आठ पर निशान लगाया है, दो पल्ले उठाए हैं और इनको कट कर देना है। तो आगे की तरफ़ से हमने कच्चे, कच्चा मोड़ना है मतलब बड़े बखिए के साथ, एक और दो बार फोल्ड करते हुए बड़े बखिए के साथ बाजू की मोरी को मोड़ देना है। ये सारी तरपाई होगी सूट के ऊपर। मोरी मैंने छः इंच ली है, वो बहुत ज़्यादा खुली खुली लूज़ मांगती है ना तो मैंने छः इंच पर निशान लगाया है और पीछे से साढ़े आठ इंच पर। तो वैसे जैसे वो करती है ना कि सिर्फ़ शर्ट ही देती है, मैं कुर्ती ही सिवाऊँगी, कुर्ती ही तो मुझे सिलाइयाँ ही लगानी चाहिए, तरपाई नहीं करनी चाहिए। कुर्ती का हिसाब तो वही होता है, सिलाइयाँ वाली होती है, अगर हम मार्केट से लेकर आएँगे तो वो तरपाई थोड़ा ना करी होती है, वो सिलाइयाँ ही होती हैं। तो बिल्कुल किनारे के ऊपर ही सिलाई आई है, फिर बाद में आकर ना मुझे बोलती थी कि कपड़ा नहीं बीच में रखा। तो अगर जोड़ डालती फिर तो कपड़ा बच जाता, मैंने जोड़ ही नहीं डाला, मैंने सोचा कि ऐसे ही पूरी आ जाएगी। तो ये देखें छः इंच है तो पीछे से साढ़े आठ इंच पर निशान लगाकर इसको सिलाई लगा देंगे। दोनों बाजू की फिटिंग हो गई है, अब इसको ना बाजू को सीधा कर लेना है और सूट को उल्टा ही रखना है। तो जो काट वाली साइड है ना उसे आगे की तरफ़ करते हुए इसको अंदर डाल देंगे सूट की बाजू के आर्म होल के। ये देखें, जो काट वाली साइड है ना वो आगे की तरफ़ आनी चाहिए। सूट के ऊपर भी हम आगे की तरफ़ एक्स्ट्रा काट डालते हैं, इससे ना बल नहीं आते। तो अब आधा आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए गोल गोल घुमाते हुए बाजू को अटैच कर देना है। वॉश करने के बाद अगर ऐसे ही कलर रहें तो बहुत अच्छा लग रहा है ना, कलर कितने अच्छे हैं, कलर इसके आ रहे। वैसे ना वो बहुत तेज़ है, उसने वॉश करके ही दिया था, बोल रही थी कि मैं धोकर ही लाती हूँ हमेशा सूट को, जितना भी कपड़ा श्रिंक होना होता है हो जाता है। तो ये हमने सूट की बाजू को अटैच कर दिया है, दूसरी बाजू को भी ऐसे ही अटैच कर देंगे। तो इसको सीधी करके ज़रूर देखना कि कोई वल ना आ जाए आगे पीछे की तरफ अच्छे से ध्यान से। ये वाली बाजू भी सीधी करनी है। देखें छः इंच मोरी रखी है, फिर भी आकर बोल रही थी कि मार्जिन नहीं छोड़ा, मुझे और ज़्यादा खुली चाहिए।
तो मुझे लगता है उसे अम्ब्रेला शेप में बाजू सिलवानी चाहिए, वो बहुत खुली होती है फ्रिल वाली। दोनों बाजू अटैच हो गई हैं, अब टिच बटन के लिए पट्टी भी लगा दूँगी और ये बैक साइड का नेक है। बड़े बखिए के साथ इसको अंदर को फोल्ड कर देंगे, जब तरपाई होगी तो ये वाली सिलाई निकल जाएगी। ये सिलाई लास्ट पर लगती है। अब नीचे घेरा फोल्ड करना है। ये देखिए मैंने पट्टियाँ कट करके रखी हैं क्योंकि इसकी लेंथ कम थी तो ये पट्टियाँ लगाकर इसकी लेंथ थोड़ी बढ़ा देंगे, जितनी हो सकी बढ़ जाएगी। हमेशा आकर ना सूट को चेक करती है कि पीछे इसने पट्टी लगाकर मोड़ा है कि नहीं। तो वैसे ये काम एक्स्ट्रा हो जाता है मेरे लिए ना। ये देखिए एक सिलाई लगी है, एक और लगाऊंगी अभी। तो ये एक और सिलाई लगाई है ऊपर को, नीचे को इसको कपड़े को फोल्ड करके इससे ही अच्छे से बैठता है, नहीं तो उठा उठा लगेगा। अब सारा कपड़ा जो हमने जोड़ लगाया है ना, वो अंदर को फोल्ड कर देना है। इस तरह से डेढ़ इंच का फ़र्क तो पड़ ही जाता है। जो कपड़ा हमने अंदर को फोल्ड करना था ना, वो पट्टी लगाकर फोल्ड कर दिया है। तो ये मैंने दो सिलाइयाँ लगाई हैं कटिंग में, ये इतना एक्स्ट्रा टाइम लग जाता है ये पट्टियाँ वट्टियाँ लगाने में। तो अच्छा हो अगर लेंथ पूरी ही हो सूट की तो। तो अब चेक करना है इसको, दोनों बराबर होने चाहिए चाक इसके। तो अगर ऊंचा नीचा हुआ तो उधेड़ कर दोबारा से सेट करेंगे। और ये दूसरी साइड पर भी पट्टी लगानी है। ये पट्टियाँ मैंने पहले से ही निकाल कर रखी हैं, दो दो इंच की, आधा इंच सिलाई में आ जाएगा और डेढ़ इंच अंदर को फोल्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने वीडियो फास्ट कर दी है ताकि आपको ना परेशानी ना हो देखने में, क्योंकि चाक ही फोल्ड करने हैं। बाकी वीडियो मैंने थोड़ी स्लो ही की थी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें, आपका कौन सा ना बिल आ जाना है ज़्यादा। अब तो बिजली का बिल भी माफ़ है, ज़्यादा नहीं आता, तो प्लीज़ आप लाइक करके जाया करें वीडियो को। तो ये देखिए अंदर को फोल्ड कर दिया है इसको भी, घेरे को। तो दोनों को चेक कर लूँगी, फिर साइड में ये चाक फोल्ड कर देने हैं, एक और दो बार फोल्ड करके ये चाक भी फोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए चाक फोल्ड कर दिए हैं, दूसरी साइड पर भी मैं साथ में ही फोल्ड कर दूँगी। ये कॉटन का कपड़ा है, आसानी से फोल्ड हो जाता है। अगर थोड़ा कपड़ा हिलने वाला हो ना तो फिर मैं सारी सिलाइयाँ नीचे से ऊपर को लेकर आती हूँ। तो ये एक साइड के चाक फोल्ड हो गए हैं, दूसरे भी कर लूँगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना। Thanks for watching.